जनता पार्टी को एक ही नेता जो है उनकी अकल ठिकाने लगा सकती हैं और वो है Mamta Banerjee. कहने को आज सुभाष चंद्र बोस का parakramdiwas मना रही थी भारतीय जनता पार्टी और पश्चिम Bangal mein उसने एक बहुत बड़ा राजनीतिक दाव भी खेल दिया उसके जरिए। VictoriaMemorial पे एक बहुत बड़ा फंक्शन बुलाया गया जहां प्रधानमंत्री और Mamta Banerjee दोनों एक साथ थे। मगर जब Mamta Banerjee बोलने आई तो लोगों ने जय श्री राम और मोदी मोदी के नारे लगाने शुरू कर दिए। मैं पूछना चाहता हूं भारतीय जनता पार्टी के समर्थकों से, आप जब सुभाष चंद्र बोस के parakramdiwas को मनाने आए हैं तो वहां पर मोदी मोदी की क्या जगह है भाई? वहां पर जय श्री राम के नारे लगाने की क्या जगह है? हर नारे की अपनी जगह होती है। अगर आप अयोध्या में मंदिर के उद्घाटन में जय श्री राम के नारे लगाते हैं तो वो जगह है जय श्री राम के नारे के लगाने की। मगर जहां पर नेताजी को सम्मानित किया जा रहा है वहां पर आप मोदी मोदी के नारे लगा रहे हैं। मगर आज Mamta Banerjee ने सिखला दिया, बतला दिया, अपना पराक्रम दिखला दिया और बता दिया कि बीजेपी के होश दरअसल वही ठिकाने लगा सकती हैं। ये वीडियो देखिए दोस्तों, जैसे ही मोदी मोदी के नारे लगने शुरू होते हैं, Mamta Banerjee अपनी स्पीच बीच में बंद कर देती हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के चेहरे पर मास्क होता है, मगर उन आंखों से ही समझ आ जाता है कि Mamta Banerjee ने किस तरह से और उनकी क्या हालत कर दी है। ये वीडियो देखिए दोस्तों।
आप, आप लोग जरा सा शांत हो जाएं, आप लोग जरा शांत हो जाएं और इस पावन अवसर पर श्रीमती Mamta Banerjee को मौका दीजिए कुछ शब्द कहने का।
ना बोलবে না, আমি বলবো नहीं नहीं, मेरे को तो लगता है कि गवर्नमेंट का प्रोग्राम का कोई डिग्निटी होना चाहिए। एक गवर्नमेंट का प्रोग्राम है, कोई पॉलिटिकल पार्टी का प्रोग्राम नहीं है। ऑल पॉलिटिकल पार्टी का और गवर्नमेंट का पब्लिक का प्रोग्राम है। मैं तो आभारी हूँ प्रधानमंत्री जी का, कल्चरल मिनिस्ट्री का, कि आप लोगों ने कोलकाता में प्रोग्राम बनाया, लेकिन किसी को आमंत्रण करके, निमंत्रित करके उसको बेइज्जत करना ये आपको शोभा नहीं देता है। मैं फिर आप लोगों को कहेंगे यही on protest of that I am not telling anything. जय हिंद, जय बांग्ला।
तो आज मैं कुछ सवाल पूछना चाहता हूं आपसे। आप जब नेताजी को सम्मानित कर रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी जब netajisubhaschandrabose को सम्मानित कर रही है, तो क्या आप उनके मायने को समझते हैं? क्या सुभाष चंद्र बोस के मायनों को समझते हैं? क्या आप जानते हैं कि उनकी आजाद हिंद फौज जो है वो सांप्रदायिक सद्भाव की जबरदस्त मिसाल थी? और आप जानते हैं क्यों? क्योंकि उनके संस्थापक सदस्यों में एक मोहम्मद जमान कियानी भी था, शहनवाज खान भी था, प्रेम सहगल भी था, गुरबख्श सिंह ढिल्लों भी था। यानी कि हिंदू सिख एकता, हिंदू मुसलमान एकता की जबरदस्त मिसाल थे हमारे netajisubhaschandrabose। और जब उन्होंने अपनी आईएनए फौज का की जो नींव रखी थी या उसकी स्थापना की थी, तो उसके पीछे कहीं ना कहीं नेहरू जी, महात्मा गांधी, उनकी सोच भी काम कर रही थी। कहने का अर्थ यहां पर यह है कि सुभाष चंद्र बोस ने उनकी जो सबक है या उनकी सोच को का भी समावेश आजाद हिंद फौज की स्थापना में की थी। क्या यह बात भारतीय जनता पार्टी जानती है? मगर एक बात है दोस्तों, पश्चिम बंगाल के चुनाव बहुत दिलचस्प होने वाले हैं और Mamta Banerjee ने आज बतला दिया। और कहीं ना कहीं कोई और मुख्यमंत्री होता तो शायद वो दबकर अपनी बात कह देता, मगर Mamta Banerjee एक फायर ब्रांड नेता हैं, वो झुकने वालों में से नहीं है। वो स्पष्ट कर देती हैं कि साहब जो चीज मुझे पसंद नहीं है वो मैं बर्दाश्त नहीं करूंगी। और आज इस, इसका एक नमूना, इसका लाइव प्रसारण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को मिल गया। जी हां, एक बार फिर वो झलक देखिए।
एक गवर्नमेंट का प्रोग्राम है, कोई पॉलिटिकल पार्टी का प्रोग्राम नहीं है, ऑल पॉलिटिकल पार्टी का और गवर्नमेंट का पब्लिक का प्रोग्राम है। मैं तो आभारी हूं प्रधानमंत्री जी का, कल्चरल मिनिस्ट्री का, कि आप लोगों ने कोलकाता में प्रोग्राम बनाया, लेकिन किसी को आमंत्रण करके, निमंत्रित करके उसको बेइज्जत करना ये आपको शोभा नहीं देता है। मैं फिर आप लोगों को कहेंगे यही on protest of that I am not telling anything. जय हिंद, जय बांग्ला।